दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप realme के किसी भी फ़ोन को किस तरह से रूट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, रूटिंग को लेकर काफ़ी सवाल आ रहे थे यूजर्स के, तो कैसे रूट करेंगे realme के किसी भी फ़ोन को, चलिए आपको आज के इस वीडियो में बताते हैं। इसलिए वीडियो को ध्यान से पूरा देखिएगा, क्योंकि यहाँ पर एक एक पॉइंट जो है इंपॉर्टेंट है। इससे पहले कि आप अपने डिवाइस को रूट करें, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। देखिए दोस्तों, डिवाइस को रूट करने से फ़ायदा क्या होता है कि आप किसी भी गेम वगैरह को हैक कर सकते हो या फिर किसी भी अनवांटेड एप्लीकेशंस जो कि रन नहीं कर रहे हैं उसको रन करा सकते हो। कभी-कभी ऐसा होता है कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग किसी पर्टिकुलर ऐप में वर्क नहीं करती है, ब्लैंक स्क्रीन रिकॉर्ड होता है, तो उसको भी आप हैक कर सकते हो काफ़ी आसानी से। और इतना ही नहीं दोस्तों, आप जो है अपने डिवाइस को रूट करके अपने डिवाइस में जो है बहुत सारी फीचर्स का भी आनंद ले सकते हो मॉड्यूल इंस्टॉल करके। तो यहाँ पर रूट से तो ये फ़ायदा है। अभी रूट करने से और डिसएडवांटेज क्या-क्या है, मतलब रूट करने से दिक्कतें क्या-क्या हो सकती है। देखिए, रूट करने से वैसे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हाँ आपके फ़ोन की जो सिक्योरिटी है ना वो थोड़ा सा वल्नरेबल हो जाती है। यानी रूट करने के बाद आपका फ़ोन जो है पहले जैसा जो है सिक्योर नहीं होता है, सिक्योरिटी थोड़ा सा यहाँ पर कम हो जाती है जब आप डिवाइस को रूट कर लेते हैं। दूसरा आपको नुकसान ये होता है कि जब भी आपके फ़ोन में कोई अपडेट आती है ना, मान लो कि 500 एमबी की या फिर 300 एमबी की कोई मंथली अपडेट आई है, तो वो आपको पूरा फर्मवेयर मिलेगा लगभग चार जी बी के आसपास की। मान लो सी जीरो टेन अभी रिलीज़ किया गया दो सौ एम बी का, तो आपको सी जीरो टेन ही मिलेगा, लेकिन साढ़े तीन जी बी का मिलेगा। रूट करने के बाद ये आपको दिक्कतें होती हैं। वहीं पे अगर हम बात कर लेते हैं कुछ पेमेंट एप्लीकेशन की, जैसे गूगल पे, फ़ोन पे, तो ये सब जो है आपके डिवाइस में, रूटेड डिवाइस में वर्क नहीं करता है। हालांकि इसको जो है आप मॉड्यूल इंस्टॉल करके ही बाईपास कर सकते हैं, लेकिन ये बात की चीज़ें हैं। अभी बात कर लेते हैं कि फ़ोन को रूट कैसे कर सकते हैं। देखिए, फ़ोन को रूट करने के दो तरीके हैं। सबसे पहला तरीका है कि आपके फ़ोन का तो सबसे पहले बूट लोडर अनलॉक होना चाहिए। बूट लोडर अनलॉक नहीं है, रूट नहीं कर पाएंगे। बूट लोडर अनलॉक कैसे करते हैं, वीडियो मैंने पहले ही बना दिया है। लगभग फ़ोन्स के बूट लोडर अनलॉक उस प्रोसेस को फॉलो करके आप अनलॉक कर सकते हैं, यानी कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर आई बटन में लिंक मिल जाएगी, उससे आप एंड्रॉयड टेन बेस्ड या फिर एंड्रॉयड इलेवन बेस्ड दोनों की वीडियो डाल दिए हैं हमने, आप वहां से देखकर जो है वीडियो सॉरी यहाँ पे बूट लोडर को अनलॉक कर सकते हैं। लेकिन कोई दिक्कत आती है तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, हम आपके सारे कमेंट को पढ़ते हैं और रिप्लाई भी करते हैं। अभी बूट लोडर आपका अनलॉक है तो आप काफ़ी आसानी से रूट कर सकते हैं। दो तरीके हैं रूट करने के। अगर आपने custom recovery T W R P, orange fox को भी रिकवरी अगर आपने इंस्टॉल कर रखी है तो वहाँ से आप काफ़ी आसानी से रूट कर पाइएगा। लेकिन अगर आपके पास स्टॉक रिकवरी है, कस्टम रिकवरी आपने फ्लैश नहीं की, तो आप जो है बूट इमेज को पैच करके भी अपने डिवाइस को रूट कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप कहेंगे कि कौन से प्रोसेस है, कैसे करना है, तो देखिए सारे फ़ोन्स में प्रोसेस तो सेम है, लेकिन सारे फ़ोन्स की बूट इमेज अलग-अलग होती है।
और बूट इमेज पैच करके अगर आप रूट करते हैं तो बूट इमेज को पैच करने के बाद आपको वीवी मेटा फ़ाइल फ्लैश करना होता है उसको डिसेबल करने के लिए। नहीं तो बूट इमेज जैसे ही आप फ्लैश करेंगे पैच वाला, आपका वीवी मेटा फ़ाइल जो है आपके डिवाइस को ऑन होने नहीं देगा। इसलिए वीवी मेटा फ़ाइल को डिसेबल किया जाता है और सारे फ़ोन्स की वीवी मेटा फ़ाइल और बूट इमेज फ़ाइल अलग अलग होती है, इसीलिए हम इस वीडियो में प्रोवाइड नहीं करा रहे हैं। आप कहीं से गूगल कर सकते हैं या फिर हमारे telegram चैनल जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है वहां से आके पूछ सकते हैं। अगर हो सका तो हम आपको पैच बूट इमेज या फिर वीवी मेटा फाइल अगर होगी तो आपको अवेलेबल करा देंगे। और वहीं पे अगर हम बात कर लेते हैं कि आप डायरेक्टली कहीं से लेके फ्लैश कर लेते हैं बिना प्रोसीजर को फॉलो किए हुए, यानी कि बिना वीवी मेटा फाइल को डिसेबल किए हुए, तो हो सकता है कि आपका डिवाइस न फास्ट बूट मोड में जाए और ना ही रिकवरी मोड में, और ऑरेंज स्टेट में अगर अटक गया तो आपको फिर फुल फ्लैश या फिर सर्विस सेंटर जाना होगा। इसलिए रूट करने से पहले पूरा जो है आप सोच समझ के रूट करिएगा। बेहतर होगा कि आप हमारे telegram चैनल पे आ जाइए, वहाँ पर आप जो है पूछ सकते हैं, एक डिस्कशन ग्रुप है वहाँ पर पूछ सकते हैं, फिर आप जो है प्रॉपरली अपने डिवाइस को रूट कर पाएंगे। तो ये तो हो गई बूट इमेज की बात, बूट इमेज से कैसे फ्लैश करते हैं। लेकिन टी डब्ल्यू आर पी अगर है आपके पास तो टी डब्ल्यू आर पी का सीधा फंडा है कि अगर आपने कस्टम रिकवरी फ्लैश कर रखी है तो वहाँ पर आप जो है Magisk को फ्लैश करिए और वीवी मेटा फाइल को इस बार भी आपको डिसेबल करना होगा और तब जाके आपका डिवाइस काफ़ी आसानी से रूट हो जाएगा। कभी-कभी होता है कि आप जो है रूट कर लेते हैं अपने डिवाइस को Magisk flash करके, तो वीवी मेटा फाइल आप जो है वहाँ पर डिसेबल ना भी करते हैं तो आपका डिवाइस ऑन हो जाता है। तो सेफ मेथड है आपके डिवाइस को रूट करने का कस्टम रिकवरी फ्लैश करके, और सारे फ़ोन्स के लिए कस्टम रिकवरी अलग-अलग होती है तो वो भी यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नहीं दिया जा सकता है लिंक। अब आप एक ही विकल्प है, telegram चैनल पर मिलिए हमसे। लेकिन 80% लोग जो है अपने डिवाइस को सारे वीडियो जितने भी यूट्यूब पे है या फिर कहीं पे जो प्रोसेस बताई गई है वेबसाइट वगैरह पे, सबको फॉलो करते हैं, लेकिन अपने डिवाइस को 80% लोग जो है ब्रिक कर लेते हैं। उनका फ़ोन या तो लोगों पे अटक जाता है या फिर फास्ट बूट में बार-बार स्टार्ट होता है, मतलब फ़ोन जो है स्टार्ट ही नहीं होता है, और ऐसे में जो है उनको परेशानी हो जाती है अपने डिवाइस को फिक्स करने में। हालांकि अगर ऐसी परिस्थिति से आपका फ़ोन गुजरता है तो भी हम आपकी हेल्प telegram चैनल पे ही कर पाएंगे, चूँकि यहाँ पर सारे फाइल्स की जो है यहाँ पे लिंक देना संभव नहीं है। इसलिए रूट करने से पहले आप एक बार जो है कंफर्म हो लीजिएगा कि प्रोसेस सही है या फिर नहीं। कमेंट्स भी उस वीडियो के पढ़ेंगे जिस वीडियो को देख के आप जो है रूट करने जा रहे हैं, तभी जाके आप देखेंगे कि किसी यूजर को अगर कोई bootloop की इशू नहीं आई है तो आसानी से आप फ्लैश कर पाइएगा। लेकिन दो तरीके हैं, वीवी मेटा फाइल फ्लैश करिए। वीवी मेटा फाइल तो आपको हर हाल में चाहिए ही अगर आप एंड्रॉयड 10 पे रूट कर रहे हैं, और किसी किसी डिवाइस में एंड्रॉयड 11 पे भी वीवी मेटा फाइल की ज़रूरत होती है। तो बूट इमेज पैच वाला अगर आप फ्लैश करते हैं तो वो काफ़ी आसान होता है यहाँ पर, लेकिन वीवी मेटा फाइल को डिसेबल करना होता है, तो आप उस तरीके से कर सकते हैं। लेकिन थोड़ा सा भी ज्ञान अगर इसके बारे में आपको नहीं है तो आप बिल्कुल ही रूट करने की कोशिश मत करिएगा। बेहतर होगा पहले telegram चैनल पे आइए, वहाँ पर हमने अपने हमारे जो सपोर्ट टीम है वहाँ से एक टीम जो है आपकी हेल्प की करेगी। यहाँ पे आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहाँ पर लिंक मिलेगी telegram चैनल की, आइए वहाँ पे। और उसके बाद हमारे जो सपोर्ट टीम है वो आपकी हेल्प ज़रूर करेगी अपने डिवाइस को रूट करने में, ताकि आपको किसी भी तरह की परेशानी ना हो, आपको ऑनलाइन सपोर्ट दिया जाएगा। लेकिन अगर आपको रूट के बारे में पता है, अपने डिवाइस को आप अगर यहाँ पे बूट लोडर अनलॉक कर चुके हैं तो थोड़ा बहुत तो आपको पता ही होगा, तो काफ़ी आसानी से आप बूट इमेज फाइल पैच वाला आप फ्लैश कर लीजिए। और जब भी कभी bootloop आती है तो कोशिश करिए कि आप स्टॉक जो रोम है उसको फ्लैश कर लीजिए रिकवरी मोड में जाके, काफ़ी आसानी से आप अपने डिवाइस को फिर से bootloop से हटा सकते हैं। हालांकि bootloop फिक्स कैसे करते हैं ये भी वीडियो मैंने डाल रखी है, लेकिन यहाँ पर प्रोसेस बताना ज़रूरी नहीं था। प्रोसेस करके हम आपको क्या बताएं, आपको मैं फ्लैश करके बताऊं बूट इमेज, तो देखिए बूट इमेज जैसे फ्लैश की जाती है, जो कि वीडियो मैंने पहले ही बना रखा है कि फ़ोन से ही या फिर लैपटॉप से कैसे बूट इमेज फ्लैश करते हैं, तो आप उस तरीके से सिर्फ फ्लैश करिए और आप जो है वीवी मेटा फाइल को डिसेबल कर दीजिए। डिसेबल कैसे करते हैं, कौन सी यहाँ पर कमांड देनी होती है, ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा कि इस कमांड से आप अपने वीवी मेटा फाइल को फ्लैश करिए। लेकिन सारे डिवाइस के लिए अलग अलग फाइल्स होती है, इसीलिए यहाँ पर अगर हम दे दिए तो पता चलेगा कि सारे यूजर्स ने अपने डिवाइस को ब्रिक कर लिया है और ऐसे में सिर्फ गालियाँ मिलेगी कमेंट सेक्शन में। बेहतर होगा कि आप इस वीडियो को डिसलाइक करेंगे, मुझे पता है क्योंकि आपको प्रोसेस नहीं मिला है, लेकिन मैं ऐसी काम कभी नहीं करता हूँ, ऐसा अपने चैनल पर कभी वीडियो ही नहीं डालता हूँ जिससे लोगों को परेशानी हो। तो यहाँ से हमें उम्मीद है कि आप लोग इस चीज़ को समझ चुके होंगे। फिर भी अगर आपको अपने डिवाइस को रूट करना ही है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए या फिर telegram चैनल पे मिलिए हमसे, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। तो ये थे realme phones के यहाँ पर किसी भी डिवाइस को रूट करने की प्रोसेस, जो कि दो तरह से हम रूट करते हैं, आपको हमने बता ही दिया है। बाकी कोई भी जानकारी चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त, thank you.